अभी बहीं को नमस्कार, राम राम, जैहिन जैगो माता, मैं अरावली डेरी फार्म, किशनगर, जिलाज मेर, राजस्तान से आमिर पठान, मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, बहुत ही शांदार शांदार फीमेल काफ और बहुत ही टॉप क्वालिटी की, देख सकते आपको जो बच्ची पसंद आये, उसका आप मुझे फोटो बेज सकते हैं, मैं प्राइज और डिटेल आपको वाट्सअप पे डाल दूँगा, देखिए, यह स्वान कपिला फीमेल काफ है, यह जारी है, यह आठ महीने की प्रेगनेंट है, यह स्वान कपिला फीमेल काफ है, देखो आप, यह कबरी बच्डी है, यह कबरी इसकी माँ है, पर इसकी माँ छे महीने की प्रेगनेंट हो चुकी है, तो यह बच्ची अलग से देंगे, ये एक वीनी की प्रेगनेंटे जो वीडियो के सामने आ रही है ये वाली एक वाली और हीट ये आट' महीनी प्रेगनेंट है when we can find see them first time delivery होने वाली है साधे साथ से 8 महीने के बीच में प्रैइगनेंट हो चुकी है एक ये बच्चिह है यह सवन कपिला गोमाना आपको दिख रही है यह साधे से छे महीनी की प्रेगनेंट है कंफर्म प्रेगनेंट है प्रेगनेंसी चेक अप करा लिया है ठीक है यह दोनों सोन का पिला है दोनों पास पास में यह सोन का पिला बच्ची है यह सोन का पिला गोमाता है यह बूर्डे की बच्ची है जो बूर्डा पुल अभी शान्त हुआ जो हमारे यहां का फेमस नंदी था उसकी बच्ची है और अभी बिना बच्चे चार-चार लिटर आठ लिटर चार सूबे चार शार आठ लिटर दूद है छे महीनी की प्रेगनेंट है ठीक है और यह चोटी वाली चोटी वाली बच्ची है बहुत ही प्यारी गाई की बच्ची है मैं खुद इसकी माँ को देख क्या हूं बहुत प्यारे माँ की बच्ची है और यह सब लेने के बाद में मैंने इस बच्ची को लिया मुझे बच्ची बहुत पसंद आई थी और देखो इसे कान देखो गुमाव देखो करेक्टर्स दे पर आप मेरे वीडियो को इस वीडियो से कंपेर कर ले ना कभी भी एसी बचडी को इने सेल पर नहीं रखी होगी एक यारी देखो सामने इसके कानों को देखो गुमाओदार गुंडीदार कान और इसकी नाभी देखना आप दिमाग खराब कर दें इसी नाभी है ऐसा फूल कान इस बचडी का इदेखो देखो इसकी नाभी प्यवोर्टी सीन करेक्टर देखो आप देखो प्यवोर्टी उसका इतना मोटाय है जेसे को रण्दी कह रहा हो देखो प्यवोर्टी देखो अ अब को जो पसंद आए उसका स्क्रीण शोट लेले ना आपको यह काबरी-काब्री ओश्के हो गोमाता इसकी बच्ची अलग से सेल करेंगे और गोमाता अलग से सेल करेंगे फिलाल इसकी बच्ची दूद्ध पीरी है इसका अभी दूद्ध भी देरी है यह पर अब इसको च्छे महीने की प्रेग्नेंट होगे ड्राय करनी है ठीक है और यह बच्ची को अब दूसरे दू कि देखो आप ये बच्ची बहुत मोटा सीन या थे चूंडिफ मैंने जादा प्याओर बने कि बच्ची contribution कि एक है कि वश्के कान देखो मैं सकी एंद स्कास्ट आपको ओ रूक रूक है कान स्कानद के इसका केरैक्टर रहत्यक देखो चोटा दांद बड़े कान इस अभी तोक्ति नकानद warum श्कास इसके मा के दन ढ़े निदात हूं तो Уबिर्टी दिखक जाव अपको यह जो बची आया सामने म देखे लिए यह जो बच्चिया है यह साधे साथ से 8 महीनी की प्रेगनेंट है फिर्स लेक्टिशन ने बच्चा देने वाली है प्रेवर्टी इसकी भी बहुत अच्छी है देखो आप पगड़ी देखो आप यह बच्ची देखो कि यह बच्ची यह बच्ची मुझे बहुत पसंद आई थी सब के एंड में इसका ही सोधा किया था इसकी मां मुझे बहुत पसंद आई थी अच्छी दूच छोड़ा है दो तिन दिन थोड़ा ऐसी लगेगी अभी लेटेस्ट में अपनी मां का दूच छोड़ के आई है उसके बाद में बहुत अच्छी खिलेगी यह बच्ची कांदे को गूमाओ दर सिक्का रख दो ऐसे कान इसके अब मैं आपको कबरी जो को मता जो साड़े 5-6 महीने की प्रेगनेंट है उसके मैं आपको दांद दिखाऊंगा आपको इसी वीडियो के माध्यम से कि आई समड़िशन नाभी वाली वच्ची है एक इसकी डिट्चो कोपी फ्यक इंदर है चाहन नाभी सपेद एव उसकी प champEr लाला आपको अक्र॥ गजियो की बिच्ची लाल नाभी वाली वाली है वह ऑरी नाभी पिछे ईन्यां फोल१ ग। पूरत ब्च्छिमें की सब्सक्राइबंद्स Candance यह बच्ची है इसकी नाभी लाल है इसकी लंबी नाभी है पर इसकी नाभी लाल है देखो देखो और सब अधन्त है सब दूद्ध पीवी बचडिया है हाइट है बहुत अच्छी है गल कंबल बहुत प्यारे है नाभी बहुत प्यारी है मोटा सारे मटकी नुमा ठीक है यह सोण कपिला है अभी इसकी मिल्किंग हो चुकी है चारो थन बराबर भूड़ी की बच्ची है यह सोण कपिला स्पोर्टलेस ठीक है एक बच्ची और वहाँ पीछ वाले यह देखो सोण कपिला के पास बंद रखी है एक यह बच्ची है यह चिपके वे सिंगों के अंदर जो कबरी गाय के पास में वह उतर आगे गई यह देखो बीच में जो खड़ी है वह सोण कपिला है इम्रान भी श्वान आए देखो यह देखो यह बच्ची आगे यह चेए सबसे पीछे जो बच्ची इसकी जांक और वाइड सबसे बॉट्स पोट यह ब्राउन सपोर्ट इसकी जांक यह यह बच्ची है देखो आप उसके सीइं कितना चीपक्या है बरू मेरे वीडियो के पहुच पे और ही यह जो करदन ऊपर रखी देखो बहुत प्यारी बच्छडि है यह चोटी वाली तो ही प्यारी देखो चोटी वाली चोटी वाली सबसे खूपसूरत है देखो आखो में पानी पेवर्टी के करेक्टर्स देखो यह देखो जो जान के उपर देखो आप दिखाया इसने यह फूल वाले कान में देखो फूल वाले कान में देखो फूल वाले कान के अंदर जिसके जान के उपर देखो यह ब्राउन इस बोट है और वो सोन कपिला पीछे पीछे देको सोन कपिला सभी पेवोर्टी वाली है कोई भी हलकी बचडी नहीं है वैसे में बचड़ियां लाता ही नहीं हूँ जब तक पेवोर्ट नहीं मिले में कस्टूमर को मना ही कर देता हूं जब यह आम बचडियों का काम नहीं करते यह बिल्कुल देखो नीचे सीहेंगा रहा है इसका चपक्य है यह यह वचडी गल कंबल देखो इसका कितना कुपसूरत है जो आपको पसंद आए उसका एक का स्क्रीन शोट लेके बेज़ देना जो सामने होगी मैं उसका प्राइज और डिटर लागू हाँ कवरी के दो दांत है यह सोन का पिला बचिया का पोस देखो और यह वाइट वाली बचिया का पोस देखो कान देखो इस वाइट बचिया के यह इसकी मा है और यह सोन का पिला है देखो यह सोन का पिला बिल्कुल छोटी सी हांक मोटा सींग देखो अब इसके कवरी के दात दिखाता हूं आपको यह बच्छडा देखो अपना नंदी महाराज यह भी इनी के साथ है ब्रेडिंग के लिए अपने बुल का अच्छा है अपने जो मेरा बुल है बड़ा वाला कबरा दूद्रेज बलेड लाइन से उसका बच्चा है देखो आप सर की चोड़ाई और मोटाई आप देख सकते है अब देखो देखो बच्चे की प्रेवटी सर की चोड़ाई देखो आप इसको बगले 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 रूखाने देशको अब फुल सपटके गाई प्रेगनेंट कर रहा है और उपर चड़ेवे बुल को आप नीचे उतार सकते हो ठीक है दिगे योक्रम टेडा ठेडा करो तो गेट की तरफ मुख रहा है यह देखो यह अपने ही नंदी का बच्चा है देखो आप गलकंबल अभी कोई मिलने वाला प्रेगनेंट करवाने के लिए ले गया था पांच साथ दिन में उसने दुबला कर दिया यह देखो दोजी दाइत है यह दिगो दोजी दाइत है धिए आपके घर तक की भी गारंटी अपनी यह देखो गाई प्रेग्रेगनेंट करने की अपनी गारंटी है बड़ी से बड़ी गाई हो छोटी से छोटी गाई हो अपने फार्म की बोनिया भी मैंने इससे ही फ्रेग्नेंट करवा रखी है ठीक है बच्चे को ताड़ना है मिलानवी को किरड़े को आप मैं ता जाओंगो यह पगड़ दिखाओ यह कि देखो जी कभरी यह दोउड माता और यह दो लात तोमां पील्कुल तो तापूरी चोटा सा कान और पिवर्टी बहुत शांदर है और यह इसकी बच्चडी बच्चडी वच्चेंगे गाईशंग से बेचेंगे क्योंकि करीब करीब गाही अभी होगा चार पांच लेटर के आसपास दूद्ध और हम ड्राय कर रहे हैं गाही को पेव और भावनेगर ब्रेड लाइन का रेयर कलर है कोई लोग एंब्रीयों के लिए भी ले जा सकते हैं इसको और वाइट थन है ठीक है बिलकुल वाइट वा सब ब्रीडिंग परपस की बच्डिया है तो कम बजट वालों के लिए नहीं है ठीक है कम बजट वाले कोल भी मत करना यह सब ब्रीडिंग परपस की बच्डिया है सब टॉप के बूलो टॉप की मा की बच्डिया है ऐसा नहीं है कि मेरे किसान के यहां से लाई भी है मैंने ब्रीडरh के याँ से पर्चेस की है और एक अच्छे ब्रीडरh के याँ से पर्चेस की है तो प्लीज वो जो दस 15,000 की बच्छीआ डूडते हैं वो प्लीज मडूड ना लधा है बिल्कुल छोटी सी आंक अज क्शंक श्ट क blanket कि देखो आप कान नीचे से जोइंट हुँए नहीं को कितने जोइंट हो रहे है कानु आधि व्यभी किसी को वॉाइट अरचुन नंदी जेषा बच्टे चेशे चाहशए त्यार करनी है तो यह उस प्रेडर के लिए बच्टी और यह गाय